आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि जीरो दशमलव जीरो जीरो एक पाँच मिलीमीटर त्रिज्या की जल की बूंदें वायु में गिर रही हैं। यदि वायु का श्यानता गुणांक एक दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस पाँच kilogram metre inverse second inverse हो तो बूंद की आंत चाल यानी सीमांत वेग क्या होगा? वायु के घनत्व को नगण्य मान लीजिए बोल रहा है, ठीक है। तो हमसे कह रहा है कि जो हमारी बूंदें हैं, ठीक है, तो क्या हो रही हैं, वायु में गिर रही हैं। तो ये हमने मान लिया कि हमारी ये जल की एक बूंद है, ठीक है, जिसकी त्रिज्या कितनी है, जिसकी त्रिज्या हमारी आर है, ठीक है, और इसका जो घनत्व है, ठीक है, इसका घनत्व रो है, ठीक है, और जिस वायु में ये गिर रही है, ठीक है, ये वायु के माध्यम में गिर रही है नीचे की ओर, तो इसका हमने मान लिया कि वायु का जो घनत्व है वो सिग्मा है, ठीक है। हमसे कहा गया है कि वायु के घनत्व को नगण्य मानना है, यानी कि जो हमारा सिग्मा होगा वायु के लिए, ठीक है, यानी कि वायु का जो घनत्व होगा वो क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये नीचे की ओर इसी वायु में हमारी गिर रही है, ठीक है। कह रहा वायु का लेकिन श्यानता गुणांक जो है ईटा, उसका मान है एक दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस पाँच किलोग्राम, ठीक है, प्रति मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। यहाँ से हमें क्या दिया गया है कि बूंद की जो त्रिज्या है, ठीक है, बूंद की जो त्रिज्या है वो कितनी, जीरो दशमलव जीरो जीरो एक पाँच मिलीमीटर है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको मीटर में बदल लेंगे। मीटर में क्या करते हैं, दस की घात माइनस तीन का गुणा कर देते हैं, ठीक है। तो दस की घात जब माइनस तीन का गुणा किया तो ये किसमें बदल गया, मीटर में बदल गया, ठीक है। तो हमसे कह रहा आंत चाल का मान क्या होगा, यानी कि किस सीमांत वेग से ये नीचे जा रहा होगा, इसका मान हमें ज्ञात करना है, यानी v का मान हमें ज्ञात करना है। तो हम लोग जानते हैं कि सीमांत वेग जो होता है v बराबर उसका फॉर्मूला होता है दो बटे नौ, ठीक है, दो बटे नौ R square rho minus sigma, ठीक है, इंटू गुरुत्वीय त्वरण बटे ईटा, ठीक है। ईटा क्या है, ईटा हमारा यहाँ पर श्यानता गुणांक है, ठीक है, क्या है, श्यानता गुणांक।
रो क्या है? रो हमारी बूंद का घनत्व, सिग्मा क्या है? वायु का घनत्व है, ठीक है। तो हमको कह रहा है सिग्मा का मान यहाँ पर शून्य है, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि सिग्मा बराबर शून्य रख देंगे। कह रहा है ना कि वायु का घनत्व कैसा है? नगण्य है, यानी कि शून्य है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो सूत्र बन जाएगा वो क्या बन जाएगा? V बराबर दो बटे नौ आर स्क्वायर रो जी बटे ईटा, ठीक है। तो सारे मान हमें पता है, यहाँ रख देंगे। तो दो बटे नौ आर स्क्वायर, आर स्क्वायर का मतलब त्रिज्या का वर्ग, यानी जीरो दशमलव जीरो जीरो एक पाँच गुणे दस की घात माइनस तीन का वर्ग, ठीक है। रो, रो मतलब घनत्व, घनत्व किसका हमारा? जल की बूंद, क्योंकि बूंद हमारी काहे की थी? जल की थी, ठीक है। तो जल का जो घनत्व होता है, ठीक है, बूंद जो है वो जल की बनी हुई है, तो जल का घनत्व जो होता है वो क्या होता है? एक हजार किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब होता है। तो यहाँ पर हम लोग रख देंगे एक हजार, ठीक है। जी का मान कितना होता है? नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। नीचे हमारा क्या हो जाएगा? ईटा, ईटा मतलब हमारा श्यानता गुणांक कितना दिया गया है? एक दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस पाँच, ठीक है। तो इसको हल कर लेंगे तो हमारे पास जो सीमांत वेग का मान होगा वो आ जाएगा। तो जल की बूंद का जो सीमांत वेग है वो हमारे पास आ जाएगा दो दशमलव सात दो गुणे दस की घात माइनस चार, ठीक है। मात्रक क्या होगा? मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो ये हमारे प्रश्न का क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा कि सीमांत वेग क्या होगा? दो दशमलव सात दो गुणे दस की घात माइनस चार मीटर प्रति सेकंड। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।